सब्सक्राइब कीजिए dhyeya ias चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा dhyeya ias टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं dhyeya tv पर। हम बात करेंगे डेली करंट अफेयर्स के अपने प्रोग्राम पर। उम्मीद करता हूं होली की दुनिया से आप बाहर आ चुके होंगे और आपने अपने लक्ष्य के लिए पढ़ाई प्रारंभ कर दिया होगा। तो आइए उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हम बात करते हैं आज के डेली करंट अफेयर्स के प्रोग्राम पर। आज की जो पहली खबर होगी वह होगी तेल की कीमत कम होने में भूमिका किसकी। देखेंगे इस समय जो वैश्विक तेल की कीमत में गिरावट दर्ज की जा रही है, इसमें किस प्रकार के समीकरण हमको नजर आ रहा है। तो वहीं यह तेल की कीमत किसी भी अर्थव्यवस्था को कैसे प्रभावित कर सकती, इसको हम समझेंगे। वहीं जो दूसरी खबर होगी उसमें हम बात करेंगे रेड पांडा के शिकार में कमी। देखेंगे आखिर रेड पांडा किन क्षेत्रों में पाया जाता है, उसके शिकार में अगर कमी आई है तो यह हमारे लिए अच्छी खबर किस रूप में हो सकती है, प्रश्न किस प्रकार के इससे बन सकते हैं। वहीं जो तीसरी खबर होगी वह होगी क्यासानूर फॉरेस्ट डिजीज, जिसको मंकी डिजीज के नाम से भी जाना जाता है। तो देखेंगे आखिर मंकी डिजीज इस समय खबरों में क्यों बना हुआ है। हम तो पहले से ही कोरोना वायरस से प्रभावित हैं, तो उसी में आखिर यह कौन सी नई आपदा है। तो एक एक करके इन खबरों को विश्लेषित करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे अपनी पहली खबर जो कि तेल की कीमत से संबंधित है। आपको पता है कि अर्थव्यवस्था कोई भी हो, कच्चा तेल सभी के लिए महत्वपूर्ण होता है। आपने एक चीज़ गौर किया होगा, देखा होगा कि जब क्या होता है, कच्चा तेल आपको ज़्यादा बड़ी मात्रा में बाहर से खरीदना होता है, अगर उसकी कीमत बढ़ जाती है तो उसका निगेटिव इम्पैक्ट आप पर पड़ता है। भारत को हम जैसे लें तो भारत की अधिकांश जो ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति बाहर से खरीदे गए तेल पर निर्भर है। तेल के साथ साथ हम प्राकृतिक गैस भी खरीदते हैं। तो कुल मिलाकर अगर हम बाहर से बहुत बड़ी मात्रा में ऊर्जा या तेल खरीद रहे हैं तो उसके लिए हमें भारी कीमत चुकानी होगी। अब यह कीमत कितनी होगी ये इस पर निर्भर करेगा कि वह उस समय का प्राइस क्या है। कुल मिलाकर अगर कोई भी अर्थव्यवस्था बहुत बड़े मात्रा में तेल का आयात करती है, अगर कीमत बढ़ती है तो उसके कीमत बढ़ने से आयात करने वाली अर्थव्यवस्था पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। वहीं दूसरी तरफ देखें तो जो देश, जिन देशों की अर्थव्यवस्था का आधार ही तेल बेचना है, अगर उनकी जो है तेल के कीमतों में कमी आती है तो उनकी अर्थव्यवस्था प्रभावित होगी, अर्थात उसका निगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। तो कुल मिलाकर अगर हम ऑयल को लेकर बात करें, तेल को लेकर बात करें, तो हमें पता चलेगा ऑयल का जो प्राइस है ये किस पर डिपेंड करेगा। यह डिपेंड करेगा डिमांड पर और सप्लाई पर। तो डिमांड और सप्लाई कितना है इसी पर क्या होगा, प्रभावित होगा रेट। अगर डिमांड क्या है, ज़्यादा है सप्लाई से, अगर डिमांड क्या है, ज़्यादा है सप्लाई से, तो क्या होगा, कीमत बढ़ेगी। वहीं अगर क्या हो जाए, सप्लाई ज़्यादा हो जाए और डिमांड क्या हो जाए, कम हो जाए, तो क्या होगी, कीमत कम होगी। समान रूप में हर चीज़ की कीमत इसी रूप में तो आप बढ़ता हुआ देखते हैं, और यही होता है कच्चे तेल के संदर्भ में। हालांकि कच्चे तेल के समीकरणों में कुछ थोड़ा सा और भी झोल है, तो एक एक करके इसको हम समझते हैं। अब देखिए, कच्चा तेल सभी अर्थव्यवस्थाओं का आधार है और यह उत्पादन इंजन को गति प्रदान करता है। इसका मतलब है जब उत्पादन आजकल मशीनीकृत हो गए हैं और उसके लिए ऊर्जा की जरूरत होती है, और ऊर्जा कहाँ से मिलेगी, आयातित की हुई ऊर्जा से। अगर हमारे यहाँ क्या होता है, कच्चा तेल नहीं मिलता तो। तो आपको पता था कुछ समय से यूनाइटेड स्टेट और चीन का ट्रेड वॉर चल रहा था। तो साथ ही साथ अभी एक चीज और हमने देखने को मिली और वह थी कोरोना जो है कि वायरस। तो कोरोना वायरस यहाँ पे करेक्ट कर रहा हूँ, PDF आपको अच्छा मिलेगा। तो कोरोना वायरस की वजह से क्या हुआ है, ये पहले से ही जो ट्रेड वॉर चला आ रहा था और जिसका निगेटिव इम्पैक्ट वर्ल्ड की इकॉनमी पर दिखाई दे रहा था, कोरोना वजह से की वजह से भी क्या हुआ, इस पर निगेटिव इम्पैक्ट पड़ा। चूंकि आपको पता है मैन्युफैक्चरिंग का जो हब है वह चीन है, और चीन में क्या हो रहा है, जब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर प्रभावित हो रहा है तो तेल की कीमत जो है कि डिमांड को क्या कर चुका है, कम कर चुका है। अब तेल की डिमांड ना सिर्फ जो है कि आपके चीन में कम हुई है, बाकी अन्य दक्षिण पूर्व एशिया के देशों और भारत के उत्पादन में भी कमी आई। जब उत्पादन कम हो रहा है तो डिमांड अपने आप क्या करेंगे, वो लोग कम कर देंगे। इसकी वजह से तेल की कीमत में जो है कि तेल की मांग में काफ़ी तेजी से कमी आ रही है, और जिसके वजह से इसकी जो कीमत है वह प्रति बैरल तीस डॉलर तक सीमित हो गई है। अब प्रति बैरल तीस डॉलर समझ लीजिए ये काफ़ी कम कीमत है। और इसको मैं आपको एक, मैंने एक इमेज सर्च किया है जब मैं ये वीडियो आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ उससे कुछ देर पहले का। तो देखिए इसमें अगर जो है कि ये खबर को आप देखिए, मैंने क्या सर्च किया है आपको crude oil price. Crude oil price जैसे ही मैंने सर्च किया तो हमको देखिए क्रूड प्राइस की कीमत क्या पता चल रही है, ये देखिए यहाँ पे 34 है। अगर हम ओपेक बास्केट देखें, ओपेक क्या है अभी मैं बताऊंगा, तो इसमें आपको कीमत इतनी दिखाई दे रही है और यह जो कीमत है ये काफ़ी कम है और इसी के वजह से यह जो है कि काफ़ी चिंताजनक है। चिंताजनक क्यों है, मैं अभी आपको एक एक चीज़ें करके बताता हूँ। तो हमने अभी ये देखा कि जो तेल की कीमत है काफ़ी कम हो चुकी है, लेकिन अगर हम थोड़ा सा पीछे के समय से देखें तो हमें पता चलेगा 2011 में जो तेल की कीमत प्रति बैरल जो थी वह 130 डॉलर थी।
2012 में लगभग 120 डॉलर थी और 2014 में लगभग जो है कि 115 डॉलर थी। तो इसका मतलब ये नहीं है कि सतत रूप से, कंटिन्यूस रूप से इसमें कमी आ रही थी। इसमें जो है कि देखिए आपको दिखाई दे रहा है 2011 और 12 में काफ़ी कीमत ज़्यादा बढ़ गई थी, लेकिन उसके बाद से फिर से कमी आनी चालू हुई और ये जो गिरावट आई ये 38 डॉलर तक पहुंच गई, अर्थात 38 डॉलर दीजिए आपको एक बैरल क्या हो जाएगा, क्रूड ऑयल प्राप्त हो जाए। लेकिन पुनः इसकी कीमत जो है कि क्या होगी, बढ़ने लगी और बढ़ते बढ़ते जो है कि मैं आपको एक जो है कि पाई चार्ट दिखा दे रहा हूँ, फ्लो चार्ट दिखा दे रहा हूँ, फिर से ये बढ़ी, लेकिन वर्तमान समय में ये कीमत जो कम हुई है 2019 से जो गिरना प्रारंभ हुई उसके बाद जो कम हो गई है काफ़ी कम है। अब देखिए आपके सामने एक फ्लो चार्ट है, आप देख सकते हैं इसकी जो कीमत है ये 2009 वर्ष, 2010 और ये 2011, आप देखिए कहाँ तक यह पहुंच चुका है। और उसके बाद से फिर से देखिए दो, यह 2015 के जो है कि लगभग लास्ट में यहाँ पर देखिए काफ़ी कम हुआ है, इसकी कीमत जो है कि काफ़ी कम हुई थी, लेकिन फिर से बढ़ने लगी और फिर से बढ़ते बढ़ते ये काफ़ी जो है कि सामान्यतः जो है कि 70 से लेकर 80 डॉलर प्रति बैरल की कीमत पे आ गया था। लेकिन अभी क्या हुआ है, अभी ये हुआ है कि इसकी जो कीमत है ये काफ़ी कम हो चुकी है और जो कम हो गई है यह काफ़ी चिंताजनक है। अब देखिए इस गिरावट के पीछे कई कारण बताए जा रहे हैं, जैसा कि हमने कोरोना वायरस का इंपैक्ट देखा, उसकी वजह से उत्पादन प्रभावित हुआ है, लेकिन रूस और सऊदी अरब का एक तेल विवाद चल रहा है, वह इसके केंद्र में है। अर्थात ये जो तेल की कीमत कम की गई है ये जानबूझकर कम की गई है। कोरोना वायरस का इंपैक्ट तो लगभग अगर हम देखें तो दिसंबर 2019 से ही है और अभी तक उसका इंपैक्ट बना हुआ है, लेकिन अभी हालिया जो घटनाक्रम दिखाई दे रहा है उसमें सऊदी अरब और रूस की भूमिका आपको दिखाई देगी। होगा क्या कि अगर ये देखिए जो यह आपका एक समूह है ओपेक, इसका नाम है organisation of the petroleum exporting countries, जिसमें 14 देश हैं। इनका मैं आपको एक बार इमेज भी दिखा देता हूं तो चीज़ें थोड़ा सा और क्लियर हो जाएंगी। तो ये जो 14 देश हैं जो मुख्य उत्पादनकर्ता देश हैं पेट्रोलियम के, ये क्या करते हैं, प्रोडक्शन को डिसाइड करते हैं। ये देखिए आपका ओपेक कंट्रीज लिखा दिखाई दे रहा होगा। और ये देखिए तो अगर आप यहाँ पर देखें तो ईरान है, कुवैत है, कतर है, यूएई है, सऊदी अरब है, और सऊदी अरब ही ओपेक का क्या है, नेतृत्व करता है। इधर देखिए इराक है, लीबिया है, अल्जीरिया है, वेनेजुएला है, इक्वाडोर है, नाइजीरिया है, गैबन है, अंगोला है। तो आप ये देख पा रहे हो ये सभी देश क्या करते हैं, वह देश हैं जहां पर मैक्सिमम क्या होता है, पेट्रोलियम मिलता है। तो ये लोग क्या करते हैं, डिसाइड करते हैं कि आखिर हमें प्रोडक्शन कितना करना है। और प्रोडक्शन को कैसे डिसाइड करते हैं, मान लीजिए अगर उनको लग रहा है कि कीमत क्या हो रही है, कम जा रही है, तो कीमत अगर कम जा रही है तो क्या करते हैं, उत्पादन कम कर देते हैं। और उत्पादन जब कम करेंगे तो जो कीमत कम जा रही थी अपने आप क्या हो जाएगी, रुक जाएगी, क्योंकि उत्पादन कम होने से क्या हो जाएगा, सप्लाई कम हो जाएगा, और सप्लाई जब कम हो जाएगा तो अगर मांग जो है वो तो बनी हुई है, अपने आप कीमत फिर से या तो रुक जाएगा जो कम होता जा रहा था, या फिर से क्या होगा, बढ़ने लगेगा। और इससे क्या होता है, जो ओपेक कंट्री के ये जो देश हैं इनको फायदा मिलता है कि अगर हम उत्पादन को क्या करेंगे, रोक देंगे, तो क्या हो जाएगा, इनको अपना कम जो रिसोर्सेस है वह कम खर्च होगा, और इनको चूंकि अगर उत्पादन, अगर कीमत कम होती चली जा रही है, उत्पादन ये भी करते रहे तो कीमत क्या हो जाएगी, और कम हो जाएगी, तो इनका तो क्या हो जाएगा, ये पूरा आधार है इकोनॉमी का, तो यही क्या हो जाएगा, चौपट हो जाएगा। तो इसलिए सामान्यतः ये लोग क्या करते हैं, डिसाइड करते हैं कि हमें उत्पादन कितना करना, जिससे क्या हो, ये डिमांड और सप्लाई को रेगुलेट कर सके। और डिमांड और सप्लाई को रेगुलेट करने के लिए जरूरी है कि सभी देश सामूहिक रूप से निर्णय लें। तो होता क्या है, जैसा कि मैंने बताया कि तेल की मांग कम होने पर उत्पादन भी कम कर दिया जाता है, जिससे कीमतें क्या हो जाए, ज़्यादा नीचे ना जाए। तो देखिए हम बात कर रहे थे इसी में ओपेक की भूमिका के, तो मैंने अभी आप, आपको क्या इन्फॉर्मेशन दिया, चौदह देशों का यह समूह है जिसकी स्थापना हुई थी सितंबर 1960 में, और इसमें जो देश है मैंने आपको नाम इनके बताई दिए। यह संगठन यह निर्णय लेता है कि कितना उत्पादन किया जाए, और इसके जब यह उत्पादन पर क्या करता है, अपना नियंत्रण रखता है, तो कीमत को भी क्या करता है, नियंत्रण कर रखता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज और देखना होगा कि ओपेक के अलावा बड़ी मात्रा में तेल का उत्पादन यूएसए और रूस के द्वारा भी किया जाता है। अब इससे क्या होता है, जब ये भी बड़ी अर्थव्यवस्थाएं हों, इनका जो आधार है, उत्पादन है, वो भी जब बड़ा है, तो क्या है, सिर्फ जो कीमत का ये नियंत्रण है सिर्फ ओपेक के पास नहीं रह जाता, इसमें जरूरत होती है किसकी, अमेरिका और रूस की भूमिका की। तो वर्ष 2019 के अगर पांच हम सबसे बड़े उत्पादक देखें तो क्रमशः आपको पता चलेगा यूएसए, सऊदी अरब, रूस, इराक और ईरान है। अब देखिए तो कुल मिलाकर इसमें आपको दो देश जो यूएसए हैं और रूस हैं, ये किसके, ओपेक के सदस्य देश नहीं है, तो इनकी भूमिका आपको महत्वपूर्ण हो जाती है। इसी कारण वर्ष 2018 में किसने ओपेक के, ओपेक और रूस के बीच, और ओपेक और रूस, ओपेक का मतलब चौदह देशों का समूह, और रूस के बीच एक समझौता हुआ जिसमें यह कहा गया कि मिलजुल कर हम कीमत पर नियंत्रण रखेंगे। और ये कौन कह रहा है, ये रूस कह रहा है ओपेक से मिलकर उन दोनों में समझौता हो रहा है। तो इस तरह से ओपेक की जो भूमिका थी उसी भूमिका में रूस को भी जोड़ लिया गया, और इससे यह पता हुआ कि अगर भविष्य में हमें कभी उत्पादन कम करने की जरूरत पड़ी तो वो हमारे साथ, चूंकि वो रूस जो है कि ओपेक का सदस्य तो नहीं है, लेकिन क्या कर सकेगा, जब उत्पादन कम करेगा तो हम कीमत को रेगुलेट कर सकें। लेकिन मार्च 2020 में रूस, अर्थात जो समय चल रहा है अभी दो दिन पहले, रूस ने अपनी बात से वो पीछे हट गया और उसने कहा कि वो अभी उत्पादन कम नहीं करेगा, बल्कि यह जो कीमतें कम हो रही हैं इनका एनालिसिस करेगा। अब बताइए, जब यह ऐसा कह रहा है और ऑलरेडी जो है कि चूंकि तेल की डिमांड पहले से कम है, कीमतें पहले से कम जा रही हैं। तो सऊदी अरब ने इसको क्या किया, एक वादा खिलाफी के रूप में लिया और वो काफी आक्रामक हो गया और उसने कहा कि ठीक है, आप क्या कर रहे हो, उत्पादन कम नहीं कर रहे हो, तो हम भी क्या करेंगे, उसने कहा कि हम भी न सिर्फ उत्पादन को बढ़ाएंगे बल्कि हम डिस्काउंट रेट पर भी अपने ग्राहकों को तेल बेचेंगे। इससे क्या होगा कि अगर मान लीजिए ओपेक के कंट्री है और ये रूस का कंट्री है, है ना, तो ये ओपेक के सदस्य देश और रूस दोनों मिलके अगर क्या करते, उत्पादन कम कर देते, तो इससे क्या हो जाता, सप्लाई कम हो जाती, और सप्लाई कम हो जाती तो डिमांड जितने पे है उतने पे प्राइस स्थिर रह जाती, या फिर क्या होता, धीरे धीरे जैसे सप्लाई कम हो रही होती है धीरे धीरे अपने आप इसकी क्या होती, कीमत बढ़ने लगती। अब क्या किया सऊदी अरब ने कहा कि ठीक है, हमारी तो अर्थव्यवस्था पहले से क्या हो रही है, दिक्कत में, चौपट में है, आप हमारा सहयोग नहीं कर रहे हो और हमें जो हमारी जो तेल की कीमतों की क्राइसिस को नहीं समझ रहे हो, तो हम क्या करेंगे, हम ज्यादा प्रोडक्शन करेंगे और डिस्काउंट रेट पर देंगे। अब देखिए ये क्या है, जो रूस ने जैसा सोचा था से उसका क्या हो गया, उल्टा पड़ गया। और उल्टा पड़ने के कारण क्या हुआ कि जब यह ऐसा डिस्काउंट रेट पर बेचने की बात की गई तो इससे तेल के रेट में क्या हुई, तेजी से गिरावट आई है। अब ये जो गिरावट आई है तो जो ओपेक के कंट्री हैं उनको क्या होगा, उनको ज़्यादा प्रोडक्शन करना होगा कम कीमत पर बेचने के लिए। तो रूस को ओपेक के सदस्य देशों को टक्कर देने के लिए और ज़्यादा प्रोडक्शन करना होगा और कीमतें क्या हो रही हैं, कम होती चले जा रही हैं। तो कुल मिलाकर सऊदी अरब और रूस के बीच जो ऑयल, आपका ये ऑयल का जो वॉर स्टार्ट हुआ है, तेल का एक संघर्ष स्टार्ट हुआ है, इसमें काफी जटिल समस्या उत्पन्न हो गई। अगर सऊदी अरब के इस निर्णय से अगर हम देखें, जो उसने कहा कि हम ऐसा करेंगे, तो एक संस्था है फोर्ब्स, और ये काफ़ी जो है कि नामी गिरामी संस्था है, और इसने कहा, ये अपनी रिपोर्ट्स भी निकालती, इसने कहा कि अगर रूस इस तरह का जो रूस के सामने परिस्थिति उत्पन्न हो गई है जो सऊदी अरब ने क्रिएट कर दी है, किसके कारण, रूस से नाराज हो गए कारण, तो इससे क्या होगा, रूस को प्रत्येक दिन 100 मिलियन डॉलर का नुकसान होगा अगर यह प्राइस वॉर अर्थात कीमत का यह जो युद्ध है लंबा खींचता है तो रूस की अर्थव्यवस्था को बहुत ज़्यादा क्षति हो सकती है। रूस पहले से ही अलग थलग पड़ा हुआ है, वह जी एट से बाहर हो चुका है, सभी देशों के साथ उसके संबंध अच्छे नहीं है, चीन के साथ अच्छे संबंध चल रहे थे, लेकिन चीन अपनी ही क्राइसिस में जो है कि कोरोना वायरस के प्रभाव में है। तो यह जो आखिर आखिर वो सामान बेचेगा कहाँ, अपना तेल बेचेगा कहाँ, और जब तेल नहीं बेचेगा तो बाकी उसकी तो अर्थव्यवस्था आपको पता है कि वर्ल्ड की लीडिंग इकोनॉमी के क्षेत्र से पहले ही बाहर हो चुका है। पहले जो अर्थव्यवस्था पांचवें और छठवें स्थान पर हुआ करती थी, अब आपको वह दसवें स्थान से बाहर हो गई है। तो इस तरह से ये लग रहा है कि रूस ने जो ये कदम उठाया है और उसकी प्रतिक्रिया में जो सऊदी अरब ने कदम उठाया है ये काफी घातक है। और इस तरह से जो आ, क्या कह रहे हैं, इसकी सबसे बड़ी जो दिक्कत है वह ये है कि रूस ये सोच रहा था कि वह क्या करेगा कि अब अमेरिका का जो वहाँ पे एक संग जो है कि प्रोडक्शन, चूंकि अब अमेरिका भी क्या करता है, आपको पता है सेल ऑयल का बहुत बड़ा एक्सपोर्ट करता है, बहुत बड़ी मात्रा में उत्पादन करता है। तो रूस ने ये सोचा था कि यूएसए जितना अपना क्या करता है सेल ऑयल का जो प्रोडक्शन करता है, तो अगर यह प्रोडक्शन क्या करे रूस अपना मान लीजिए 100 यूनिट या 100 बैरल का कर रहा है, एग्जाम्पल ले रहे हैं, और ये इतना ही रखे, लेकिन रूस क्या करे, चूंकि हम इस समय क्या है कीमतें कम हो रही हैं, तो हम क्या करें, रूस कह रहा है कि हम अगर मान लीजिए पहले 100 बैरल करते थे, अब हम 1000 या 500 बैरल करने लगेंगे, तो हमारा क्या हो जाएगा, हमारा प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाएगा और हम कम कीमत पर बेचकर हम रूस जो है कि यूएसए को प्रभावित कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर जो रूस की पूरी स्ट्रेटजी थी वह थी यूएसए के ग्राहकों को अपनी ओर आकर्षित करना, लेकिन उसको बिल्कुल अपेक्षा नहीं थी कि सऊदी अरबिया ऐसा कर सकता है। और सऊदी अरबिया इसलिए कर सकता है, आपको पता है अमेरिका और सऊदी अरबिया के रिश्ते किस प्रकार के रहे हैं। सऊदी अरबिया जो भी कुछ कंडीशन निर्णय लेता है उसमें अमेरिका की प्रमुख भूमिका होती है। तो इसी के कारण यह रूस ने जो सोचा कि ऐसा हो सकता है कि हम ज़्यादा प्रोडक्शन करके रूस के जो ग्राहक है उसको हम अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं, ये उल्टा पड़ गया है और इसके वजह से क्या हो रहा है, तेल की कीमतें काफ़ी नीचे जा रही हैं। अगर हम जो है कि अगर हम भारत पर इसके प्रभाव को देखें तो हमें इससे फायदा होगा। वह क्या होगा, 2020-21 के फाइनेंशियल ईयर में लगभग भारत को अगर कीमत यही रहती है, जैसे मान लीजिए अभी मैंने बताया कि लगभग चौंतीस जो है कि डॉलर है, अगर हम कहते हैं पचास डॉलर तक भी कीमत रहती है तो भी मान के चलिए लगभग बीस से सॉरी बाईस से लेकर पच्चीस बिलियन डॉलर का इसी फाइनेंशियल ईयर में भारत को फायदा हो जाएगा। लेकिन अगर यह कीमत फिर से बढ़ती है तो ये क्या होगा, यह जो डिजिट है यह क्या होगा, कम होता चला जाएगा। लेकिन कहीं ना कहीं भारत के लिए क्या एक अच्छी खबर है। अब प्रश्न आएगा क्या कि हमारे यहाँ जो तेल की कीमतें हैं जो हम पेट्रोल पंप पे भरवाते हैं वो भी कम हो जाएंगी क्या? तो देखिए ये कीमतें किसकी कम हुई हैं, क्रूड ऑयल की, कच्चे और तेल की। अब हमारे यहाँ रिफाइनरी पे आता है, जब रिफाइनरी पर यह पहुंचता है तो हमारे यहाँ क्या लगता है, एक्साइज ड्यूटी लगता है। और एक्साइज ड्यूटी का मतलब होता है कि जो हम आयात कर रहे हैं उस पर एक्साइज ड्यूटी लगता है। अब यह एक्साइज ड्यूटी कितना सरकार रखती है इस पर निर्भर करेगा। मान लीजिए एक बैरल जो है कि तेल पहले लाया जा रहा था और उस पर जो एक्साइज ड्यूटी थी वह दस रुपए थी। अब सरकार को लगता है कि चूंकि कम कीमत पे अब आ जा रहा है और हमको क्या चाहिए, ज़्यादा राजस्व प्राप्त करना है, तो हो सकता है एक बैरल पे अब कहें हम पचास रुपए क्या करें, हम जो है कि एक्साइज ड्यूटी लेंगे। तो इससे क्या होगा, जितना फायदा ग्राहकों को मिलना चाहिए था कम होने का वो नहीं मिल पाएगा। तो कुल मिलाकर अगर हम आने वाले समय में तेल की कीमतों को देखें तो हमारे यहाँ भी तेल की कीमतें कम होनी चाहिए और बहुत कम होनी चाहिए। लेकिन बहुत कम इसलिए नहीं हो पाएगा क्योंकि सरकार के राजस्व का क्या है, ये बहुत बड़ा स्रोत है और सरकार के पास पैसे के पहले से कमी है, इसलिए हो सकता है कि वो क्या करे, अपना जो है एक्साइज ड्यूटी बढ़ा के जो कि इस जो कीमतों में कमी आई है इसका लाभ लेने का प्रयास करें। अगर हमने यह तो देख लिया भारत पर प्रभाव, लेकिन जो ओपेक कंट्री है उन पर देखें तो उनकी अर्थव्यवस्था के लिए काफ़ी कठिन समय है। वह इसलिए कठिन समय है कि अगर उन्होंने तुरंत इस पर नियंत्रण नहीं किया और वो जिस तरह से जो है कि उत्पादन तेजी से बढ़ा रहे हैं तो आने वाले समय में उनका बहुत अधिक तेल कम कीमत पर बिक चुका होगा और जब उनकी कीमतें बढ़ेंगी तो हो सकता है इतना प्रोडक्शन ना हो पाए, क्योंकि ये संसाधन क्या है, सीमित है, असीमित नहीं है। तो साथ ही साथ एक चीज और देखना होगा कि रूस जो कि जिसकी अर्थव्यवस्था क्या होगी, काफी प्रभावित हो रही है, ओपेक की भी प्रभावित हो रही है तेल की कीमत कम होने से, और चीन में पहले से प्रोडक्शन कम हो चुका है। भारत में प्रोडक्शन तो बढ़ सकता है, मान लीजिए तेल हमको सस्ता मिल रहा है, हम प्रोडक्शन तो बढ़ा, लेकिन बेचेंगे कहाँ, पूरे विश्व में तो कोरोना का प्रभाव दिखाई दे रहा है, तो इसलिए क्या है, डिमांड सब जगह कम है। तो इस तरह से आने वाले समय में हमें दो प्रकार की चुनौतियां दिखाई देंगी। अगर हम उत्पादनकर्ता, तेलों के उत्पादनकर्ता देश में देखें तो उनकी अर्थव्यवस्था प्रभावित होगी और वैश्विक लेवल पर भी इससे कीमतों में बहुत ज़्यादा सुधार हो जरूरी नहीं है। और विश्व में जो इस प्रकार से अर्थव्यवस्था की गति प्रभावित हो रही है उससे जो है कि काफ़ी अनेक चुनौतियां भी उत्पन्न हो सकती हैं। इसलिए थोड़ा सा तेल की कीमतों को लेकर हमें सचेत रहना होगा। अगर इस पूरे टॉपिक को हम जो है कि समराइज करें तो हमें पता चलेगा कि ये जो तेल की कीमत है यह कुछ मान जो है कि ऐसे डिसीजन पर क्रिएट हुई है जो कि नहीं होनी चाहिए थी, और जब हो गई है तो आने वाले समय में देखना होगा कि आखिर किस प्रकार के और समीकरण हमको नजर आते हैं। आइए हम बात करते हैं अपनी दूसरी खबर पर। दूसरी खबर हमारी स्क्रीन पर जो दिखाई दे रही है वह है रेड पांडा के शिकार में कमी। अब इस जीव का थोड़ा सा आप फोटो देख लीजिए तो आपको काफ़ी प्यारा जीव लगेगा, थोड़ा सा आपका इंटरेस्ट बढ़ जाएगा। ये देखिए प्यारा सा जीव है, जैसे लग रहा है ना गिलहरी अच्छे प्रकार की हो, लेकिन ये गिलहरी नहीं है, ये क्या है, रेड पांडा। और ये काफ़ी प्यारा जीव है, लेकिन सबसे बड़ी बात है इसकी संख्या में तेज़ी से कमी आ रही है और लंबे समय से हम इसको कंजर्व करने, प्रोटेक्ट करने का प्रयास कर रहे हैं और उसमें यह अच्छी खबर है। हिमालय क्षेत्र में अनेक प्रकार के विशिष्ट जीव पाए जाते हैं और इन्हीं विशिष्ट जीवों में लाल पांडा, जिसको हम रेड पांडा इंग्लिश में बोलते हैं, पाया जाता है। हिमालय क्षेत्र में यह भारत में पाया जाता है, भूटान में, नेपाल में, दक्षिण चीन और म्यांमार के पर्वतीय क्षेत्रों में पाया जाता है। और जब पर्वतीय क्षेत्रों में यह पाया जाता है तो इसका मतलब क्या है कि यह मैदानी क्षेत्र में सर्वाइव नहीं कर सकता। पर्वतीय क्षेत्रों में अगर अतिक्रमण बढ़ता है, शिकार की गतिविधियां बढ़ती हैं, अवैध जो है कि इनकी तस्करी होती है, इनको मारा जाता है, तो संख्या क्या होगी, कम होगी। और यही कारण है कि तेजी से इनकी संख्या लंबे समय से घटती चली जा रही थी और जिसको लेकर पूरा विश्व समुदाय काफी चिंतित था। कहेंगे विश्व समुदाय क्यों चिंतित था, तो हर जीव को बचाने की जिम्मेदारी क्या होती है पूरे विश्व समुदाय की। अगर आपको मैं थोड़ा सा देखिए, यह आपका हिमालय क्षेत्र का दिखाई दे रहा है, तो अगर आप हिमालय क्षेत्र में देखें तो यह जो आपका एरिया है यहाँ पर आपको यह रेड पांडा काफ़ी स्पॉट किए जा सकते हैं, काफ़ी देखे जा सकते हैं। ये upsc में प्रश्न पूछा भी जा चुका है।
तो जो रेड पांडा है यह एक आपको पता है IUCN जो है कि एक रेड लिस्ट निकालती है और इसकी जो रेड लिस्ट में यह इंडेंजर्ड कैटेगरी अर्थात संकटग्रस्त जीव में शामिल किया जाता है। इसका मतलब यह है कि यह संकटग्रस्त है, इस पर संकट आ चुका है, अगर हमने इसका संरक्षण नहीं किया तो आने वाले समय में यह विलुप्त हो सकता है। तो इसी के साथ साथ IUCN ने अपनी रेड लिस्ट में इसको शामिल कर रखा है, वो भी इंडेंजर्ड कैटेगरी में शामिल कर रखा है। वहीं वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची एक में शामिल किया गया है। अनुसूची एक में जिन जीवों को शामिल किया जाता है उन जीवों पर अगर कोई व्यक्ति उनको क्षति पहुंचाता है, नुकसान पहुंचाता है, तो एक कानूनी रूप से क्या होता है, गलत होता है, उसको सजा हो सकती है। तो इसीलिए शिकार और अन्य गतिविधियों के द्वारा इसको जो क्षति होती है उसको रोकने के लिए हमने भारतीय वन्य जीव अधिनियम 1972 बना रखा है और इसी के तहत इसको हम प्रोटेक्ट करने का प्रयास करते हैं। वर्तमान समय में अगर इसकी संख्या देखें तो लगभग 14,500 की संख्या आसपास आपको दिखाई देगी, जिसमें लगभग वन बाई थर्ड भारत में पाए जाते हैं, 500 से 6000 के बीच होने का अनुमान है और सर्वाधिक पाए जाते हैं चीन में। अभी क्या हुआ है कि ट्रैफिक ने एक जो है कि आपको पता है संस्था है और इसके द्वारा एक रिपोर्ट जारी किया गया और इस रिपोर्ट में लगभग 10 वर्षों के आंकड़ों के आधार पर कहा गया है कि हिमालय क्षेत्र में लाल पांडा के शिकार के मामलों में गिरावट दर्ज की गई है। और जब ये लाल पांडा के शिकार के मामलों में गिरावट आई है तो इससे हम कह सकते हैं कि अगर उनके आवासों को क्षति नहीं हो तो यह जनसंख्या फिर से अपनी बढ़ा सकते हैं और एक बहुमूल्य जीव जो हमारी प्राकृतिक संपदा का एक सरोवर धरोहर है, एक सांस्कृतिक पहचान है, वह बना रह सकता है। रिपोर्ट को जुलाई 2010 से लेकर 2019 जून 2019 के बीच लगभग हिमालय क्षेत्र में लाल पांडा के शिकार और इनके गैर कानूनी व्यापार के मामलों के आधार पर जारी किया है। अर्थात सरकार से पूछा गया, संस्थाओं से पूछा गया कि आप बताइए कितने शिकार और गैर गैर कानूनी व्यापार के मामले आपके सामने आए और उसके आधार पर रिपोर्ट जारी किया गया है। और इसके साथ साथ इसमें यह भी कहा गया है कि जो है कि यह लोग जो रिसर्च कर रहे थे, जो शोध कर रहे थे, यह लोगों के बीच में गए, लोगों से पूछा कि आपको रेड पांडा के जो है कि मौत की कोई खबर मिली, अवैध व्यापार की कोई खबर मिली। बाजारों में गए जहाँ पे इनके बाई प्रोडक्ट या इनके शरीर के अंग बिकते थे, वहाँ पता किया इन्होंने। इन्होंने जो है कि जो सर्च साइट्स हैं, वेबसाइट हैं जहाँ पर जीवों की खरीद बिक्री होती है, वहाँ पर इन्होंने पता किया। कई आधारों पर इन्होंने पता करके तब यह कंक्लूजन निकाला है कि नहीं, अब इनके शिकार या जो है कि इनके संख्या में जो गिरावट आ रही है वो रुक सकती थी क्योंकि इनके शिकार में कमी दर्ज की गई है। इसके पीछे जो प्रमुख कारण इनके शिकार में कमी आने के पीछे बताई जा रही है, वह कहा गया इस क्षेत्र के लोगों में इस जीव के अंग जो से बने जो उत्पाद हैं उसमें जो है कि रुचि कम होती चली जा रही है। अर्थात जो यहाँ के जो लोग थे, खासकर युवा वर्ग था, तो यह जो जीव है रेड पांडा, इसके शरीर से कई प्रकार के अंगों का कई तरह के कार्यों में यूज होता था और अब वह लोग इस प्रोडक्ट से दूर होते चले जा रहे हैं और इसके वजह से उन्होंने इसकी डिमांड, इस जीव के शरीर या अंगों की डिमांड कम कर दी है और इसके वजह से क्या हुआ है, जो है कि इसकी संख्या में जो गिरावट हो रही थी रुक गई है या अवैध व्यापार की घटनाएँ रुक गई हैं। जुलाई 2010 से जून 2019 के बीच भारत और भूटान की सरकारों द्वारा लाल पांडा के शिकार और गैर कानूनी व्यापार का कोई मामला दर्ज नहीं किया जाना दिखाता है कि तस्करी के मामलों को जो है कि कमी आई है। और इसके साथ एक चीज़ और देखिए कि तस्करी के जो मामलों में कमी आना यह बताई गई है, यह तो ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ यह भी बताया गया है कि जो कुछ क्षेत्र हैं, जैसे भारत में छः मामले दर्ज हुए और दर्ज मामले हुए उसमें क्या है कि इनके ऊपर हमला हुआ, लेकिन हमला हुआ, इनको मारने की कोशिश की गई, छः मामले ऐसे दर्ज हुए, लेकिन उसमें यह नहीं हुआ कि इनका जो यह जो शिकार हुआ है यह इनको व्यापार के लिए किया गया है। हो सकता है कि यह किसी अन्य कारणों से या मानव और पशु संघर्ष के कारण ऐसा हुआ हो या फिर जो है कि किसी अन्य कारण से मारा हो गया हो, लेकिन इसमें यह ऐसा बिल्कुल नहीं बताया जा रहा है कि इनका व्यापार करने के पीछे का ही कारण था यह जो घटनाएँ सामने आई। और एक जैसे यहाँ के जो लोग हैं, जैसे कि मैंने बताया, वो पहले से इसकी डिमांड कम कर चुके हैं, लेकिन सबसे बड़ा जो मुझे जहाँ तक समझ में आ रहा है वह यह है कि हमने लंबे समय से जो हिमालय क्षेत्र में जो जीव पाए जाते हैं उसके लिए कई प्रकार के प्रोजेक्ट्स चला रखे थे और साथ ही साथ लोगों को हम लंबे समय से क्या कर रहे थे, जागरूक कर रहे थे। और जागरूक करने के कारण ही क्या हुआ है, इस क्षेत्र के जो लोग हैं उनमें इन जीवों के महत्व को पता चला है और वह इसको प्रोटेक्ट करने का प्रयास कर रहे हैं। बहुत से ऐसी भी केसेस मैंने स्टडी किए जहां पर लोग खुद क्या करते हैं कि कोई व्यक्ति अगर शिकारी उनको दिखाई देता है तो पुलिस को सूचित कर रहे हैं, और ऐसा जब लोग करेंगे तो क्या होगा, जीवों का संरक्षण होगा। और यह जो पूरा घटनाक्रम आपको दिखाई देगा जीवों का संरक्षण करने का, यह आपको अरुणाचल प्रदेश में दिखाई देगा, पश्चिम बंगाल में आपको दिखाई देगा, मेघालय के कुछ क्षेत्रों में भी आपको यह दिखाई देगा। तो इन क्षेत्रों में जो लोगों में जागरूकता बढ़ी है इस जीव को प्रोटेक्ट करने के, यह काफ़ी अच्छी है इसकी बना। तो अब इस प्रश्न आपसे ये पूछा जा सकता है कि कहाँ पाए जाते हैं, तो हिमालयन क्षेत्र में पाए जाते हैं, भारत के हिमालयन राज्यों में पाए जाते हैं, सभी राज्यों में नहीं पाए जाते, खासकर ये पूरब के जो राज्य हैं इसमें पाए जाते हैं। क्योंकि इसका जो क्षेत्र है आपको पता है, जो दक्षिणी चीन वाला, म्यांमार के पास वाला, भूटान वाला, नेपाल के पास वाले, ये जो क्षेत्र है इसमें पाया जाता है। आपसे पूछा जा सकता है कई चीज़ों का नाम देकर कि किसके शिकार में कमी दर्ज करने की रिपोर्ट ट्रैफिक ने दिए। तो कई प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं इन्हीं आधारों पर। इस टॉपिक को ज़्यादा हम लोग नहीं करेंगे क्योंकि सीमित सूचनाएं हमारे पास थी। अब आइए हम बात करते हैं क्यासानूर फॉरेस्ट डिजीज, जिसको के एफ डी के नाम से भी जाना जाता है, इसको मंकी फीवर के नाम से भी जानते हैं। तो देखिए हुआ क्या है कि कर्नाटक केरल क्षेत्र में समय समय पर क्यासानूर फॉरेस्ट डिजीज के कई सामने केस सामने आते रहे और ये आपसे नहीं आ रहे, काफ़ी समय से आ रहे हैं। यह बीमारी चूंकि प्रमुख रूप से बंदरों से इंसान में फैलती है, इसी कारण इसको मंकी फीवर के नाम से भी जाना जाता है। हाल ही में क्या हुआ है, जो चर्चा बना है, हाल ही में एक प्रस्ताव सामने लाया गया है कि के एफ डी अर्थात क्यासानूर फॉरेस्ट डिजीज या मंकी फीवर के लिए एक रिसर्च सेंटर जो है कि कर्नाटक के सागर क्षेत्र में बनाया जाए, जिससे इसके सभी प्रभावों को न सिर्फ समझा जा सके बल्कि इसका रोकथाम भी किया जा सके। क्योंकि अभी तक हम फाइनली इसका एक जो है कि सॉल्यूशन नहीं ढूंढ सके हैं, इस बीमारी से हम कैसे इसका पूर्णतः इलाज करें ये हमें पता नहीं चल पाया। अब देखिए मैं आपको एक इमेज दिखाई देता हूँ। यह मान लीजिए ये है मंकी और इसमें मान लीजिए कोई यह वायरस आ गया है और ये किसी भी कारण से जो है कि क्या है प्रभावित है। अब ये प्रभावित है, इसके संपर्क में आया चूहा या फिर मान लीजिए इस प्रकार के कीट आ गए, इस प्रकार के जीव आ गए, और यह जो है कि क्या है इसके वायरस के, यह चूंकि इन्फेक्टेड है, जैसे कोरोना से इन्फेक्टेड लोग होते हैं, जीव होते हैं, ठीक मान लीजिए यह जो है कि बंदर जो है कि बीमार पड़ चुका है और इस संक्रमण कभी चोट लगी और इसके वजह से यह के एफ डी जो क्यासानूर फॉरेस्ट डिजीज है जो कि क्यासानूर वायरस की वजह से फैलता है, इसके चपेट में आ गया। तो अब इससे संपर्क में कोई चूहा आ गया, कोई कीट पतंगा आ गया, कुछ भी आ गया, तो ये क्या करेंगे, ये जो कीट पतंगे हैं ये क्या करेंगे, लोगों के संपर्क में आएंगे, पशुओं के संपर्क में आएंगे, और साथ ही साथ हो सकता है व्यक्ति भी क्या करे, बंदरों के संपर्क में डायरेक्ट आए। तो हर तरीके से क्या होता है, एक चैन बन जाती है और लोग जिन बीमारियों से बंदर प्रभावित हैं उन्हीं बीमारियों से लोग प्रभावित होने लगते हैं। कारण यह है कि उसमें वह जो बंदर के द्वारा में जो संक्रमण हुआ है उससे कई जीव इसके इम्पैक्ट में आ गए हैं और इसके वजह से यह चीज़ें हमारे सामने आती हैं। तो देखा हम लोगों ने इस जो यह जो क्यासानूर, यह जो फॉरेस्ट डिजीज है, यह होता है क्यासानूर वायरस की वजह से। इस वायरस की पहचान कर्नाटक में सर्वप्रथम 1957 में की गई थी, आज की बात नहीं है। और उस समय सिर्फ एक बंदर हमको प्रभावित दिखाई दिया था, लेकिन आने वाले समय में ये बीमारी धीरे धीरे फैलने लगी और वर्तमान समय में लगभग 400 से 500 लोगों में यह फैल जाती है। तो आप कहेंगे भारत जैसे देश में इसका क्या इंपॉर्टेंट। अब इस देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि आप कोरोना वायरस के इम्पैक्ट को देखिए। कोरोना वायरस से तो अगर हमारे यहाँ पे देखा आपने लगभग 40 केसेस आए हैं और आप किस तरह की अफरा तफरी देख रहे हैं। आप कहेंगे लेकिन कोरोना वायरस क्या होता है, लोगों से लोगों में फैलता है, यह नहीं फैलता, ये मैं मानता हूँ।
लेकिन अगर यह अपना प्रकृति, अपना स्वरूप चेंज कर ले, जैसा कि बहुत से जीव और बहुत से वायरस करते हैं, तो क्या होगा, यह काफ़ी चुनौतीपूर्ण हो जाए। इसीलिए कहा यह गया है कि जब हम कोरोना वायरस से निपटने का प्रयास कर रहे हैं, इसी क्रम में यह एक जो क्यासानूर फॉरेस्ट डिजीज है, इसके लिए भी हमें प्रयास कर देना चाहिए और इसको बोलते हैं प्रोएक्टिव अप्रोच अपनाना। ऐसा ना हो कि यह बीमारी भी एक आक्रामक रूप ले ले। अब आप कहेंगे आक्रामक कैसे ले सकता है, तो वर्ष 2015 में देखिए 102 मामले केरल में दर्ज किए गए और जिसकी वजह से 11 लोगों की मौत हो गई। इसी के वजह से जो है कि कई बार आपने सुना होगा गोवा में मौत हो जाती है, कर्नाटका में मौत हो जाती है और इससे क्या होता है, यह जो है कि वायरस तेजी से फैलता है। ये जो वायरस है इस फैमिली से यह बिलोंग करता है। आपके पास PDF जा रहा है, आपको जो है कि इसको कर लीजिएगा। तो इसीलिए कहा यह जा रहा है कि हमें क्या करना है, इस मंकी फीवर से भी निपटने, मंकी डिजीज से निपटने के भी हमें प्रयास करना चाहिए। अब देखिए इसके कुछ लक्षण आप देख लीजिए। इसके लक्षण लगभग वही हैं जो आपको कोरोना वायरस के दिखाई देते हैं, इसलिए और भी मैंने मुझे इंपॉर्टेंट लगा कहीं आपसे पूछ लिया जाए और आपको पता ही ना हो। देखिए सर्दी लगना, बुखार, सिर दर्द, मांसपेशियों में उल्टी, मांसपेशियों में दर्द होना, उल्टी, पेट की समस्याएं और ब्लीडिंग की समस्या। तो मान लीजिए ब्लीडिंग की समस्या को अगर निकाल देते हैं इसमें से, बाकी सभी समस्याएं आपको कोरोना वायरस में भी कम और ज़्यादा मिल जाएंगी। यह अनेक प्रकार के कीड़ों जैसे मकड़ी, बिच्छू, चूहों, छुछुंदर, संक्रमित बंदरों द्वारा दूसरे जीवों पर पहुंचता है और फिर लोगों में पहुंचता है। अभी तक इसका कोई पूर्ण इलाज नहीं है, इसी पर, इसीलिए इस प्रकार के रिसर्च सेंटर बनाए जाने की आवश्यकता इसकी महसूस की जा रही है, क्योंकि अगर हमने प्रारंभिक दौर में इसका उपचार नहीं किया तो इससे निपटना काफ़ी कठिन हो जाएगा। और इसका सबसे घातक प्रभाव ये है कि इसका संक्रमण बहुत तेजी से फैलता है। एक जीव दो जीव प्रभावित हुआ, फिर धीरे धीरे संख्या बढ़ने लगती है। हाँ, इसकी जो क्षेत्र हैं वह कौन से हैं, कर्नाटका, केरल, तमिलनाडु, गोवा और दक्षिणी महाराष्ट्र। लेकिन इसमें भी अगर देखेंगे तो केरला, कर्नाटका और जो तमिलनाडु का यह जो जोन दिखाई देगा, जो पश्चिमी घाट से लगा हुआ क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में काफ़ी दिखाई देता है। तो जो लोग बीमारियों को समझते हैं, क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट को समझ रहे हैं, बीमारियों का जो स्वरूप परिवर्तित होते चला जा रहा है उसको समझ रहे हैं, वो लोग कह रहे हैं कि इसको, इसका समाधान भी हमें इसी समय कर लेना चाहिए। तो स्टूडेंट आज के लिए इतना ही। Thank you so much.